nagpur महानगर पालिका से तबादले के बाद पूर्व महानगर पालिका आयुक्त तुकाराम मुंडे बिना किसी नेता का नाम लिए उन्होंने सनसनीखेज आरोप लगाया कि उनका चरित्र हनन करने के लिए कुछ महिलाओं को उनके पास भेजा गया। उन महिलाओं ने उनके पास आकर अपने कपड़े फाड़ लिए। पूर्व मनपा आयुक्त के उक्त बयान पर तीखी प्रतिक्रिया देते हुए शहर के प्रथम नागरिक संदीप जोशी ने कहा कि उक्त नेता और उन तक पहुंचने वाली महिलाओं का नाम सार्वजनिक करें, अन्यथा शहर की महिलाओं के सम्मान में कानूनी सलाहकार लेकर दावा ठोकेंगे। मुंडे के बयान से महापौर संदीप जोशी काफी व्यथित हो गए। उनका कहना है कि मुंडे जैसे कानून के पालनकर्ता अधिकारी से यह अपेक्षा नहीं थी, वह भी तब जब उनका nagpur मनपा से तबादला हो गया तब आरोप लगा रहे। मनपा के उनके कार्यालय में जब उक्त घटना घटी तब उन्होंने क्यों चुप्पी साधी थी। जोशी ने आगे कहा कि पूर्व मनपा आयुक्त मुंडे के कार्यालय और उसके बाहर सीसीटीवी और उनकी सुरक्षा में लैस आधा दर्जन सुरक्षाकर्मी हमेशा उनके साथ साय की तरह रहते थे। उक्त घटना सीसीटीवी में कैद होगी ही और तब उनके सुरक्षाकर्मी क्या कर रहे थे। मुंडे एक आईएएस अधिकारी है, उन्हें उक्त घटना की जानकारी अथवा शिकायत तुरंत पुलिस में करनी थी। दूसरी ओर जब चार या उससे अधिक लोग उनसे मिलने आते तो बिना समय गवाए पुलिस बुला लेते रहे। ऐसी सूरत में चुप रहना भी बड़ा सवाल है। जोशी ने जानकारी दी कि बात-बात की ऑडियो वीडियो बनवाकर प्रचारित करने वाले मुंडे ने उक्त मामले को क्यों छिपाया। मनपा की आम सभा में सत्ता पक्ष के वरिष्ठ नेता नगर सेवक दयाशंकर तिवारी ने अपने संबोधन के दौरान सभागृह की परंपरा कानून के दायरे में रखकर अनोखे संगीन आरोप सबूत सह लगाए। उस समय यह भी आरोप लगाए थे कि उनका मनपा महिला कर्मियों के प्रति रवैया निंदनीय है। अब जब nagpur मनपा से उनका तबादला कर दिया गया, इसके बाद जनता की सिंपैथी हासिल करने के लिए उन्हें इस तरीके से सेबर लगाना उचित नहीं। मुंडे का आरोप महिलाओं के लिए बहुत ही अपमानजनक है। अब तक के महिलाओं के कई संगठनों ने इसकी शिकायत महापौर संदीप जोशी से कर चुके। इन संगठनों द्वारा जल्द ही महिला आयोग में शिकायत दर्ज करवाएंगे। इसलिए महापौर जोशी ने मुंडे से अनुरोध किया कि वे उक्त नेता और महिलाओं का नाम सार्वजनिक करें। साथ ही मुंडे ने जल्द ही नेता और महिलाओं का नाम सार्वजनिक नहीं किया तो महापौर जोशी कानूनी सलाह लेकर उन पर दावा ठोकेंगे, अन्यथा मुंडे शहर के महिलाओं से सार्वजनिक माफी मांगे। INBCN NEWS के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।